कक्षबाना की राजनितिक विज्ञान की पुस्तक है समकालिन विश्व राजनिती इसी पाठे पुस्तक का अध्याई चार और अध्याई का नाम है सत्ता के वैकल्पिक के इंदर तो इस भाग में हम इसी पाठे पुस्तक के अध्याई चार के लगुप्रशनुत्र kingdom करेंगे उसमें पहला प्रशन है यूरोपिय संग क्या है यूरोपिय संग यूरोप के देशों का एक शक्तिशाली क्षेत्रिय संगठन है जिसका उदेश्य यूरोप के देशों के बीच बाधा रहित वैपार को बढ़ावा देना है प्रशन नमबर दो है यूरोपिय संग की स्थापना कब हुई तो यूरोपिय संग की स्थापना 1992 में हुई प्रश्य नम्बर 3 है कि संगठन को यूरोपिय अर्थिक समुदाई इसका सही उत्र है जिसको यूरोपिय संग की अधार्शिला माना जाता है प्रशन नमबर चार है युरोपिय आर्थिक समुदाय का गठन कब और क्यों हुआ था उन्निस सो सतावन में युरोप के देशों के बीज बाधा रहीत वैपार को बढ़ावा देने के लिए प्रशन नमबर पाँच युरोपिय संकी स्थापना करने के लिए मास्ट्रिस्ट संधी पर कब हस्ताक्षर हुए फरवरी उन्निस सो बानवे में एक और प्रशनेर प्रशन नमबर 6 यूरोपिय संग की मुद्रा का नाम बताओ तो यूरोपिय संग की मुद्रा का नाम यूरो है प्रशन नमबर 7 है यूरो मुद्रा का चलन किस वर्श से हुआ तो सही उत्रहिस का 2002 से प्रशन नमबर 8 है वर्तमान समय में यूरोपिय संग के कितने सदश्य देश हैं, तो वर्तमान समय में 27 देश योपिय संग में शामिल है, प्रशन नमबर 9 की अगर हम बात करें, तो प्रशन नमबर 9 है, आशियान का पूरा नाम ले, को इंपोर्टन प्रशन है, तो सभी बच्चे ध्यान से देख ले, तो आशियान को जो पूरा ना है, दक्षिन पूर्वी एशियाई देशों का संगठन है, एक और इंपोर्टन प्रशन है, आशियान की स्थापना कब हुई, 8 अगस्त 1967 में हुई, प्रशन नमबर 12 है, वर्तमान समय में आशियान के सदर्श्य देशों की संख्या कितनी है, तो वर्तमान समय में आशियान म में धान की कितनी बालियों को दर्शाया गया है आशियान के जंडे में धान की कितनी बालियों को दिखाया गया है दस बालिया है उसमें क्योंकि दस देश हैं तो दस बालिया है प्रशन नमबर चोदा है चीन किस महादवीप में स्थित है चीन एशिया महादवीप में स्थित है प्रशन नमबर 15 जो है जनसंख्या की द्रिष्टी से चीन का विश्व में कोन सा स्थान है तो जनसंख्या की द्रिष्टी से चीन का विश्व में पहला स्थान है और भारत का दूसरा स्थान है प्रशन नमबर 16 है चीन में सामेवादी करांती कब और किसके नितरतों में हु है चीन की मुद्रा को क्या कहते है तो उसको युवान कहते है युवान प्रशन नमबर 18 है चीन में यातायात का सबसे लोकप्रिय साधन कौन सा है इंपोर्टन प्रशन है चीन में यातायात का सबसे लोकप्रिय साधन कौन सा है साइकल है प्रशन नमबर 19 की अगर हम बात करें तो प्रशन नमबर 19 है, चीन ने अमरीका के साथ कब संबंध स्थापिक किये? 1972 में 1972 में प्रशन नमबर 20 है, चीन ने किस वर्ष खुले दवार की नीती की घोशना की? 1978 में इसका सही जवाब है प्रशन नमबर 21 है, चीन में क्रिशी का नीजी करन कब किया? तो चीन नी क्रिशी का जो नीजी करन किया, वो 1982 में किया, 1982 में प्रशन नमबर 22 है, चीन में उद्योगों का नीजी करन कब किया गया? उद्योगों का नीजी करन कब किया गया? 1998 में, 1998 में किया गया प्रशन नमबर 23 की घर्म बात करें, चीन विश्व वैपार संगठन का सदर्शे कब बना, 2001 में इसका सही जवाब है, प्रशन नमबर 24 है, भारत और चीन के बीच सीमा रिखा का क्या नाम है, मैकमोन लाइन उसको कहते हैं, प्रशन नमबर 25 है, भारत और चीन के बीच का समझोता हुआ प्रशन नंबर 26 है चीन ने भारत पर कव आकर्मन किया एकसान सा प्रशन है 1962 में और प्रशन नंबर 27 है जनसंख्या की द्रिष्टी से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है जनसंख्या की द्रिष्टी से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है दूसरा जापान की अर्थ विवस्था का विश्व में कौन सा स्थान है दूसरा है और प्रशन नमबर 29 है एशिया का रोगी किस देश को कहा जाता था चीन को प्रशन नमबर 30 के अगर हम बात करें तो दो दुरुविये विवस्था के तूटने के बाद अमरीका का मुकाबला करने के लिए वैकल्पिक सत्ता के रूप में उभरे किनी दो क्षेत्रिय संगशनों के नाम बताओ तो एक है उसमें यूरोपिय संग और दूसरा है आशियान और प्रशन नमबर 31 है भारत ने पूरव की और देखो नीती कब अपनाई भारत ने पूरव की और देखो नीती कब 1991 तन्यवाद नमस्कार